Hey beautiful, welcome back to my channel. I am Asha. आज के इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ एक Makeup Look, जो कि आप कह सकते हो कि ये रिक्रिएशन Makeup Look है। और, अ, मुझे ये लुक अच्छा लगा और वो मूवी भी अच्छी लगी और वो एक्ट्रेस भी मुझे बहुत पसंद है। तो मैंने सोचा क्यों ना, अ, इस ये लुक क्रिएट किया जाए। इससे पहले भी एक दो लुक ऐसे हैं जो मुझे बहुत पसंद है, मैं क्रिएट करना चाहती हूँ लेकिन कर नहीं पाई। वो लुक पुराने हो चुके हैं बट कोई नहीं, मैं उनको फिर से रिक्रिएट करना चाहूँगी। अ, पुराने होने से कोई वो नहीं है, बस आपको पसंद होना चाहिए। तो अभी के लिए तो मैं ये वाला लुक क्रिएट करूँगी और मैं आपको बताऊँगी नहीं कि ये कौन सा लुक है। जैसे जैसे मैं मेकअप करती जाऊँगी, अगर आप लोग गेस कर सकते हैं तो प्लीज़ वीडियो को तुरंत पॉज करके कमेंट्स करना कि ये कौन सा लुक है और किस मूवी का है। तो मुझे ना बहुत खुशी हो रही है, मैं, मैं देखना चाहती हूँ कि आप लोगों में से कितने लोग इसको पहचान सकते हैं। I think तकरीबन सभी पहचान जाएंगे, बट कमेंट करते नहीं हो आप लोग। और मैंने एक चीज़ और देखी है कि जो मेरा चैनल है, मेरे वीडियोस हैं, नॉन सब्सक्राइबर हैं, वो बहुत ज़्यादा देखते हैं मेरे वीडियो, बट मुझे सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो मैं एक बात कहना चाहूँगी आप लोगों से, अगर आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, आप लोग मेरे वीडियो देखते हैं, तो Plss Subscribe कर लो ना। अच्छा है, आप लोगों को टाइम टू टाइम मेरी वीडियो देखने को मिल जाएगी। आपको बार-बार मेरा, अ, चैनल चेक करना नहीं पड़ेगा कि मेरी कोई वीडियो अपलोड हुई है या नहीं हुई है। आप, अ, मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल, अ, प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगी मेरे वीडियो पब्लिश होने की। तो इससे आप लोगों को वेट भी नहीं करना पड़ेगा और आप अच्छे से मेरा वीडियो देख लेंगे। Plss Subscribe कर लो ना, सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, एक दोस्ती तो मिलेगा मुझे, है ना। और चलो फिर सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो देख रहे हो तो <laughs> करोगे ना, मैं आपको भी गुदगुदी कर दूँगी। जल्दी से मेरा, अ, चैनल सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो चलो ये बातें तो होती रहेंगी, Makeup Look स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे मैंने अपने बालों को, अ, थोड़ा सा फ्लैक्स सीड का जेल लगाया हुआ है, तभी ये ऐसे हैं, क्योंकि जो हेयर स्टाइल मैं करने जाऊंगी उसके लिए मुझे थोड़े से रफ़ बाल की ज़रूरत है, तो मैंने थोड़ा रफ़ बनाने के लिए ये लगाया हुआ है। देखते हैं रफ़ होते हैं कि नहीं होते हैं। यहाँ पे मैं मेकअप, अ, <laughs> नहीं बताऊंगी कैसे करूँगी, आप लोग गेस करना आप, ठीक है। और मैं शुरुआत करने जा रही हूँ अपने इस चेहरे से। इस चेहरे को मैंने केवल पानी से बहुत पहले क्लीन किया था शाम के टाइम। ये वीडियो मैं नाइट में बना रही हूँ और उसके बाद मैंने फेस पे कुछ भी नहीं लगाया था, तो थोड़ा मेरे फेस रफ रफ था और जैसा ये Makeup Look चाहिए उसके अकॉर्डिंग मैंने अपने चेहरे को क्लीन नहीं किया है, केवल मॉइस्चराइज़र लगाया है निविया का। I think वो भी आ, मैंने थोड़ा सा आ, जो एक मुझे बेस मिल जाए वो है। यहाँ पे मैं कोई प्राइमर वगैरह भी नहीं लगाऊंगी, सीधा फाउंडेशन लगाऊंगी जो कि लैक्मे का है और ये है नेचुरल पर्ल, और ये बिल्कुल थोड़ा सा लगाऊंगी क्योंकि जो लुक मैं करने जा रही हूँ उसमें I think foundation वगैरह मेकअप बिल्कुल होते हुए भी नहीं है। और तो मैंने सोचा कोई नहीं, थोड़ा सा तो मैं लगा लेती हूँ। और ये मैं बिल्कुल मामूली सा लगाऊंगी, थोड़ा सा। ये देख सकते हैं, बस मैंने इतना सा लिया है। और I think आज मैं कोई ब्रश वगैरह या कुछ ऐसा इस्तेमाल नहीं करूँगी, बस डॉट डॉट करके ही लगाऊंगी। और हो सका कम लगेगा तो मैं थोड़ा सा और फाउंडेशन ले लूँगी अपने चेहरे पे लगाने के लिए। ये होप करती हूँ कि जो मैं फ़र्स्ट टाइम जो एक्सपेरिमेंट कर रही हूँ वो आ, सही हो जाए और आप लोगों को पसंद आए। यहाँ पे मैं ये थोड़ा सा फेस पाउडर लगाने जा रही हूँ। ये फेस पाउडर मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि जो मेरी फाउंडेशन वगैरह है वो थोड़ा सा सेट हो जाए। और यहाँ पे मैं कंसीलर का भी इस्तेमाल नहीं करूँगी बिल्कुल भी, क्योंकि जैसा लुक मुझे चाहिए उस हिसाब से अभी ये मेकअप नहीं है, केवल मैं बेस बना रही हूँ। तो फिंगर क्रॉस है कि मैं अपने इस लुक में कामयाब हो सकूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पे ये सिवाना कलर्स के इस पैलेट में से ये वाला जो कलर है ब्राउन, ये अपने चेहरे पे लगाऊंगी। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, अपने चेहरे पे लगाऊंगी क्योंकि मुझे इस लुक में ये वाले कलर की ज़रूरत है और ये मैं अपने पूरे चेहरे पे लगाऊँ।
और बहुत अच्छे से लगाऊंगी पूरे चेहरे पे।
I hope ये डार्क कलर लगाने के बाद कुछ लोगों ने गैस कर लिया होगा कि ये लुक कौन सी मूवी का है।
और अगर गेस कर लिया है तो प्लीज़ <laughs> वीडियो को पॉज करके कमेंट करें। जैसा मैं चाहती हूँ वैसा रिज़ल्ट नहीं आ रहा है इसमें, तो देखते हैं कि मुझे मेरा डिज़ायर कलर मिलता है या नहीं। यहाँ पे ना मुझे थोड़ा सा और कलर चाहिए, क्योंकि जो कलर उस मूवी में एक्ट्रेस का है वो वैसे है नहीं, लेकिन उस मूवी में उसका कलर है। तो यहाँ पे ये जो आई आईब्रो किट है यूरोप गर्ल की, इसमें से जो लाइट ब्राउन शेड है ना, मैं उसका इस्तेमाल करने जा रही हूँ। आई होप कि मुझे मेरा डिज़ायर कलर मिल जाए। और ईयर पे भी लगा लेती हूँ मैं। और हाँ, यहाँ पे मैं कंटूरिंग वगैरह कुछ भी नहीं करूँगी, क्योंकि जो Makeup Look है वो बहुत ही बहुत ही सिंपल, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे मैंने ये लगा लिया है और अब मैं इसके ऊपर ब्रॉन्ज़र का इस्तेमाल करूँगी। और यहाँ पे मैं ब्लश का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करूँगी, क्योंकि जो वो एक्ट्रेस है उसने सिंपल मेकअप किया है ना के बराबर और बहुत ही अच्छा लग रहा है। हाँ, उसने उस कई जगह पे किया हुआ है मेकअप, जहाँ पे सॉन्ग है या फिर आ, आ, कोई फंक्शन का दिखाया हुआ है, तो वहाँ पे उसके हल्का फुल्का मेकअप है। लेकिन मैं प्रॉपर वो वाला लुक क्रिएट कर रही हूँ जो एक मतलब विदाउट फंक्शन वगैरह और या सॉन्ग में जो नहीं है, जो उसका डेली का लुक है, जो उसका एक घर में रहता है लुक या काम पे जाने वाला लुक है, वो कर रही हूँ मैं। यहाँ पे ब्रॉन्ज़र का मैंने इस्तेमाल इसलिए किया है ताकि जो उसका फेस का जो वो है उसमें सांवला रंग होते हुए भी आ, उसके चेहरे पे एक ग्लो है, एक ग्रेस है, तो उसको मेंटेन करने के लिए मैं यहाँ पे ब्रॉन्ज़र का इस्तेमाल कर रही हूँ और किसी चीज़ के लिए नहीं। और इसको एक ब्लश की तरह भी लगा लूँगी। और यहाँ पे मैंने ब्रॉन्ज़र लगा लिया है अपने चेहरे पे। होप करती हूँ कि मेरा जो कलर है उससे इतना ज़्यादा मैच तो नहीं कर पा रहा है, मैंने प, पर मैंने कोशिश पूरी की है। और यहाँ पे मैं ये लैक्मे आईब्रो पेंसिल का इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि जो हीरोइन है उसकी आईब्रो बहुत ज़्यादा रफ़ है, आ, मतलब घनी मोटी सी हैं, तो मैं यहाँ पे शेप वगैरह कुछ नहीं दूँगी और सिंपल सा ऐसे रफली थोड़ा सा फिलअप यहाँ पे मैंने ये आईब्रो को बना लिया है। आई होप मैंने पूरी कोशिश की है थोड़ा मोटा और रफली बनाने की, और कंसीलर का तो इस्तेमाल करना ही नहीं है, तो मैंने बहुत ही केयरफुली इसको किया है।
केयरफुली रफ <laughs> आईब्रो बनाई है ताकि मैं थोड़ा सा कर सकूँ जस्टिस उस लुक के साथ। और यहाँ पे ये हो गया है। और यहाँ पे काजल के लिए मैं इस्तेमाल करूँगी सुरमे का, और उसके लिए मैं इस्तेमाल करूँगी ये है सुरमा जो कि हर्बल है। ये मेरे ब्रदर ने मुझे ला के दिया था और मैं इसको यूज़ करती हूँ नाइट में, और ये बहुत अच्छा है, आँखों को बहुत कूल देता है और हो सकता है इसको लगाने पे आए, मेरी आँखों में से पानी भी आए, तो ये मैं लगा रही हूँ। इसमें ना जड़ी बूटियाँ हैं तो बहुत ज़्यादा कूल लगता है, कूल एकदम ठंडा, एकदम शांति सी मिलती है इसको लगा के, और आँखों में ना पानी आ जाता है। और अब इसको मैं किसी ब्रश की मदद से थोड़ा सा स्मज कर, और मैं इस ब्रश का इस्तेमाल कर रही हूँ।
क्योंकि जो एक्ट्रेस है उनकी भी आंखों में जो काजल है वो थोड़ा सा ना फैला हुआ होता है, या फिर जैसे एक गांव में जो हाँ होममेड काजल होता है वो बना के लगाते हैं, तो उसी तरीके से होता है। और इसको मैं अपने ऊपर वाले आईज पे भी हल्का सा स्मज कर लूँगी जो भी एक्स्ट्रा है।
और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा निकला हुआ है, इसको मैं ऐसे ही रहने दूँगी, बिल्कुल नेचुरल लुक है, क्योंकि मूवी के अंदर भी आ, जो खासकर जो ऐसे आर्ट्स मूवी के जो करेक्टर होते हैं उनका आ, हमेशा मेकअप, आई मीन उनका काजल हमेशा ऐसे ही होता है। आई होप अब तक आपको पता चल गया होगा कि मैं कौन से <laughs> एक्ट्रेस की बात कर रही हूँ और ये किसका Makeup Look है। और यहाँ पे मैं बिंदी का भी इस्तेमाल करूँगी। ऑफ कोर्स उन्होंने आई थिंक रेड कलर की बिंदी लगाई हुई है और मेरे पास रेड कलर महरून कलर है तो, बट वो मुझे अभी मिल नहीं रहा, तो मैं ये ब्लैक बिंदी से ही काम चला लूँगी। आई थिंक मुझे महरून, मेरे पास ये है सिंदूर महरून कलर का, मैं इसको लगा लेती हूँ। ये लैक्मे की है, लैक्मे कुशन मैट लिपस्टिक जो कि ब्राउन शेड में है, और मैं इसी का इस्तेमाल करूँगी। और थोड़ा सा इसमें रेडिश अगर हो सका तो रेड कलर की मिक्स कर लूँगी।
यहाँ पे मैंने वो लिपस्टिक को रिमूव कर दिया है और ये मैंने लगाई है एन एन वाई बे की नंबर वन क्योंकि उस मूवी में उनकी लिप्स पे बिल्कुल लिपस्टिक नहीं लगी हुई, कहीं कहीं पे है हल्की सी ब्राउनिश शेड में, तो मैंने ये लगा लिया है, मैंने उसको रिमूव कर दिया है। और बिंदी भी कई जगह पे रेड है और कई जगह पे ब्लैक है, तो अब मैं ये रेड लगा चुकी हूँ और मैं ब्लैक इसलिए नहीं लगाऊंगी क्योंकि मेरी आईब्रो ऑलरेडी इतनी ब्लैक बनी हुई है और अगर ब्लैक बिंदी <laughs> लगा लूँगी तो फिर थोड़ा वो हो जाएगा, तो बेटर है कि मैं इसको रेड ही रहने दूँ। अब मैं अपने बालों का स्टाइल बनाती हूँ और फिर आपसे मिलती हूँ। तो ये है मेरा वो Makeup Look. I hope आप लोगों को पता चल गया होगा ये Makeup Look कौन सा है। जी हाँ, ये है पुष्पा मूवी का। तो मैंने shrivali makeup look नाम दिया है। जो एक्ट्रेस है उसका नाम श्रीवल्ली है और उसका ये गेटअप है। I hope मैंने उस लुक के साथ पूरा जस्टिस किया हो। यहाँ पे मैं आ, कुछ चीज़ों के लिए माफ़ी मांगना चाहूँगी क्योंकि नंबर एक ये मेरा ब्लाउज़ स्लीवलेस है। एक आ, एक तो ये कि यहाँ पे मेरे पास ब्लाउज का कोई ऑप्शन नहीं था तो ये स्लीवलेस ब्लाउज पहना है मैंने, और जबकि एक्ट्रेस ने दूसरा ब्लाउज पहना हुआ है। और दूसरा <laughs> ये कि यहाँ मेरे छोटे बाल हैं और ये थोड़े कटे हुए थे तो इनको सेट करने में मुझे थोड़ा सा वो लगा। बस ये दो चीज़ें हैं। ये तो फिर भी एडजस्ट हो जाता है, बट ये वाली चीज़ थोड़ी सी वो वैसी है, तो इसके लिए I hope आप लोग इसको ना देखते हुए बाकी जो मैंने फेस का गेटअप किया है उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप लोग इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे और मेरा मेकअप आप लोगों को कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बता देती हूँ कि मैंने अपने हेयर स्टाइल कैसे किया। मैंने जो जेल लगाया था उसको थोड़ा सा बैक कॉम करके यहाँ बालों को सेंटर पार्टीशन दे के और कर्ल्स करके पिनअप किया है और ये गजरा लगाया हुआ है और पीछे चोटी की हुई है, बिल्कुल सिंपल सी जो हम ऑर्डिनरी चोटी करते हैं, क्योंकि मेरे बाल बहुत छोटे हैं, मैं जूड़ा या चोटी वगैरह नहीं बनाती हूँ, बस क्लचर लगा लेती हूँ। तो फ्रंट के हिसाब से बिल्कुल सही है। और ये जस्ट मैंने रोल करके लगा लिया है, गजरा लगा लिया है और ये नथ पहन ली है और बिंदी लग गई है, झुमके पहन लिए हैं मैंने। और हाँ, वो लिपस्टिक है ना जो मैंने चेंज कर दी, मैंने वो लिपस्टिक यहाँ पे उसको हटा के एल एटीन की लिपस्टिक है, वो लगाया है और इस शेड में है। तो मैंने ये वाला लगाना बेटर समझा क्योंकि लुक के अंदर उसके होठ पे लिपस्टिक बिल्कुल भी नहीं लगी हुई। गाने वगैरह में तो ऑफकोर्स है थोड़ी बहुत और ये अच्छी भी लग रही है तो मैंने यही लगाया है। और जो फेस का जो कलर टोन है आई थिंक वो मैंने थोड़ा सा मिरर में तो थोड़ा नज़र आ रहा है बट कैमरे के अंदर कैसा नज़र आ रहा है कर पाई हूँ मैं, नहीं कर पाई, ये मुझे आप लोग बताइएगा और बस इसके लिए <laughs> मुझे माफ़ कर देना। और मेरा ये Makeup Look अगर आप लोगों को पसंद आया तो मेरी इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक करना और मुझे मेरे कमेंट्स बॉक्स में तो ज़रूर ज़रूर कमेंट करना कि ये Makeup Look कैसा लगा। और आई थिंक जब से मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया है, आज फर्स्ट टाइम मैंने कोई मेकअप रिक्रिएट किया है और मुझे ये क्रिएट करके ना बहुत खुशी हुई है और मुझे खुद को भी बहुत अच्छा लग रहा है। और ये मैंने मार्बल की साड़ी पहनी हुई है, बिल्कुल हल्की सी सिंपल सी। उस तरह की साड़ी मुझे आ, मिली नहीं, अगर होगी भी तो शायद वो बॉक्स के अंदर होगी। तो मेरे पास जो इस टाइम अलमीरा में अवेलेबल थी मैंने वही पहन ली और मुझे सच में बहुत अच्छा लग रहा है ये लुक क्रिएट करके। आ, मैं बहुत कुछ बोलना चाहती हूँ बट बोल नहीं पा रही, और हेयर स्टाइल वगैरह भी। और अच्छा लगा कि मेरे इस चैनल पे मैंने थोड़ा सा कुछ डिफरेंट किया है। और अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी ना तो मैं आगे जाके और ऐसे मेकअप क्रिएट करूँगी, रिक्रिएट करूँगी, क्योंकि मेरे एक दो मेकअप मेरे माइंड में है जो मैं बहुत पहले क्रिएट करना चाहती थी बट मैं कर नहीं पाई। और उसके लिए मैंने ना साड़ी भी परचेज़ की थी बट कर नहीं पाई। तो ये लुक मैंने क्रिएट किया है, मेरा बहुत मन था करने का और मैं मैंने कर लिया। तो ज़रूर कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये मेकअप कैसा लगा है और मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना अगर ऐसे वीडियो आप देखना पसंद करते हो, और इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करना। और तो चलिए फिर मैं बाद में मिलती हूँ आप लोगों को किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, Takecare, see you, love you, bye, take care.